नमस्कार, मैं हूं सत्यपाल और आप देख रहे हैं CWB Hindi News. Shaka Samvat 1946, Vikram Samvat 2081 आज श्रावण मास के कृष्ण पक्ष की Panchami Tithi और दिन गुरुवार है। तदनुसार अंग्रेजी तारीख 25 जुलाई सन 2024 Panchami Tithi गुरुवार देर रात एक बजकर उनसठ मिनट तक रहेगी। सबसे पहले आज के मुख्य समाचार। Haryana में कावड़ियों की सुरक्षा के हुए पुख्ता इंतजाम, 24 घंटे रहेगी पुलिस की नजर, ड्रोन से होगी निगरानी। Haryana HSSC को Group D के नए पद भेजेगी Haryana सरकार, पिछड़े वर्ग के उम्मीदवारों को होगा नए creamy layer का फायदा। युवाओं को विदेश में नौकरियां दिलाने का लाइसेंस लेगी Haryana सरकार, process हुआ शुरू। किसान आंदोलन के चलते बंद Shambhu border अभी नहीं खुलेगा, सुप्रीम कोर्ट ने कहा यथास्थिति बनाए रखें, स्वतंत्र कमेटी बनाई जाए, बॉर्डर पांच महीने से है बंद। Haryana में साल 2014 से पहले रिटायर कर्मियों को नहीं मिलेगा अधिकतम पेंशन का लाभ, बताएंगे हाईकोर्ट का पूरा फैसला। Haryana में श्रमिकों को मिलेगा मुफ्त इलाज, 21 नई ईएसआई डिस्पेंसरी के साथ बहादुरगढ़ में खुलेगा 100 बेड का हॉस्पिटल। Haryana में तीन हजार उनहत्तर पदों पर सरकारी भर्ती निकली, 25 जुलाई से 14 अगस्त तक आवेदन कर सकते हैं, 5000 होमगार्ड भी भर्ती करेगी सरकार। Haryana में फिर चरमरा सकती है स्वास्थ्य सेवाएं, बुधवार रात से हड़ताल पर चले गए हैं सरकारी डॉक्टर। नौ में किसानों ने ट्रैक्टर यात्रा निकाली, जमीन के मुआवजे की मांग, किसान नेता बोले 7 अगस्त को अल्टीमेटम पूरा होगा। चरखी दादरी में एनएचएम कर्मचारियों ने वर्क सस्पेंड रखा पक्का करने और सातवें पे कमीशन की रखी मांग, 26 से बड़े आंदोलन की दी चेतावनी। पीजी में दाखिले का आज आखिरी दिन, 30 जुलाई को पहली मेरिट लिस्ट आएगी। और पासपोर्ट रैंकिंग में भारत दो पायदान बढ़कर बयासीवें स्थान पर पहुंचा। सिंगापुर का पासपोर्ट दुनिया में सबसे ताकतवर, तो वहीं पाकिस्तान के पास चौथा सबसे कमजोर पासपोर्ट। और अब खबरें विस्तार से। बंगाल की खाड़ी से नमी वाली हवाओं के नए आने और मानसून टर्फ यानी कि कम दबाव के क्षेत्र की रेखा के बार बार जगह बदलने से मानसून पूरी तरह से सक्रिय नहीं हो पा रहा है और बारिश में कमी नजर आ रही है। मौसम विशेषज्ञों की माने तो 26 जुलाई को मानसून टर्फ के Haryana एनसीआर व दिल्ली पर पहुंचने और 27 जुलाई को पश्चिमी विक्षोभ के सक्रिय होने से बारिश की गतिविधियों में तेजी आने की संभावना बन रही है। बुधवार को Haryana एनसीआर व दिल्ली में लगातार बादलों की आवाजाही बनी रही और कहीं कहीं बारिश होने से दिन व रात के तापमान में गिरावट देखने को मिली है। छब्बीस जुलाई को एक बार फिर से मानसून टर्फ Haryana एनसीआर व दिल्ली पर पहुंचने की संभावना है। इसके अलावा एक अन्य पश्चिमी विक्षोभ 27 जुलाई को सक्रिय होने जा रहा है। इस कारण से 27 से 31 जुलाई के दौरान बारिश की गतिविधियों में बढ़ोतरी होगी। वहीं 25 जुलाई को Haryana एनसीआर व दिल्ली खंड में बारिश होगी, तो वहीं 26 जुलाई को दक्षिणी जिलों व 27 जुलाई को प्रदेश के उत्तरी व पूर्वी जिलों में बारिश की गतिविधियों की संभावना बन रही है। सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स यानी सीआरपीएफ द्वारा अनुकंपा कोटे से हेड कांस्टेबल यानी जनरल ड्यूटी के पदों पर भर्ती के लिए आवेदन मांगे गए हैं। जो भी उम्मीदवार इन पदों के लिए इच्छुक हैं वे अपने लिए आवेदन भेज सकते हैं। आपको बता दें कि इन पदों के लिए ऑफलाइन आवेदन भेजने होंगे। महिला व पुरुष दोनों वर्गों के उम्मीदवार आवेदन कर सकते हैं। आवेदन करने की आखिरी तारीख पंद्रह अगस्त दो रहेगी। इन पदों के लिए उम्मीदवार का बारहवीं पास होना ज़रूरी है तथा कंप्यूटर पर इंग्लिश में पैंतीस शब्द प्रति मिनट या फिर हिंदी में तीस शब्द प्रति मिनट की गति होनी चाहिए। किसी भी वर्ग के उम्मीदवारों को कोई भी आवेदन शुल्क नहीं देना है। न्यूनतम आयु अठारह वर्ष और अधिकतम आयु पच्चीस वर्ष तय की गई है। इन पदों के लिए उम्मीदवारों को ऑफलाइन आवेदन भेजने होंगे। Haryana के मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी द्वारा कावड़ यात्रियों की सुविधा व सुरक्षा के पुख्ता इंतजामों के लिए पुलिस विभाग को निर्देश जारी किए गए हैं। किसी भी अप्रिय घटना से निपटने के लिए पुलिस अधिकारियों को हर पल अलर्ट रहने को कहा गया है। यात्रा के दौरान श्रद्धालुओं की सुविधा और यातायात व्यवस्था के लिए अलग लेन बनाई जाएगी। श्रद्धालुओं के रात्रि ठहराव के लिए कावड़ रूट पर स्थापित शिविरों की कड़ी निगरानी की जा रही है। जानकारी देते हुए शत्रुजीत कपूर डीजीपी Haryana ने बताया कि शिवरात्रि के पावन पर्व पर हर साल लाखों श्रद्धालु हरिद्वार से कावड़ और गंगाजल लाते हैं और पवित्र जल को भगवान शिव पर अर्पित करते हैं। जिन मार्गों से ये श्रद्धालु गुजरते हैं, वहाँ पर इन सुविधा और कानून व्यवस्था को लेकर अतिरिक्त पुलिस बल तैनात कर दिया गया है। Haryana के मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी प्रदेश के नागरिकों के लिए कई सारे ऐलान करते रहते हैं ताकि उन्हें लाभ दिया जा सके। इसी कड़ी में वे राज्य के स्थायी कर्मचारियों को रेगुलर करने का तोहफा दे सकते हैं। फ़िलहाल रेगुलराइजेशन पॉलिसी बनाने का काम अंतिम चरण में चल रहा है। हालाँकि इस पर काम तो काफ़ी पहले शुरू हो गया था, मगर कई प्रकार के मसौदे तैयार किए गए हैं। अब इन मसौदों में से किसी एक या दो मसौदे को अंतिम रूप देने का काम जारी है। पंजाब एवं Haryana हाईकोर्ट की तरफ़ से भी रेगुलराइजेशन पॉलिसी बनाने पर विचार करने के लिए कहा गया है। ऐसे में एक मसौदा है कि जो अस्थायी कर्मचारी सरकारी विभागों, बोर्डों, निगमों और सरकार के संगठनों में कॉन्ट्रैक्ट पर लगे हुए हैं, वे Haryana कौशल रोज़गार निगम में पोर्ट हो गए हैं, उन्हें रेगुलर कर दिया जाए। इसके लिए 10 साल, 7 साल, 5 साल की सेवा में से फाइनल फैसला करना है कि कितने साल तक की सेवा वाले अस्थायी कर्मचारियों को रेगुलर किया जाना है। Haryana सरकार की तरफ़ से Group D के नए पद Haryana कर्मचारी चयन आयोग यानी HSSC को भेजे जाएँगे। इसका फ़ायदा पिछड़े वर्ग के उन उम्मीदवारों को होगा जो creamy layer की सीमा बढ़ने, वेतन और कृषि आय बाहर होने के कारण पिछड़े वर्ग का लाभ लेने के पात्र हो चुके हैं। आयोग को Group D के पुराने विज्ञापित पदों का रिज़ल्ट घोषित करना था, लेकिन बीच में प्रदेश सरकार की तरफ़ से Group D के नए पद भेजे जाने की चर्चा शुरू हो गई है। मुख्य सचिव ने सभी विभागों, बोर्डों, निगमों को भी ग्रुप डी, ग्रुप सी के नए खाली पदों की जानकारी आयोग को भेजने के लिए कई बार कहा है। बोर्डों, निगमों के खाली पदों की जानकारी आयोग के पास सीधे जाती है, जबकि सरकारी विभागों में Group D के रिक्त पदों की जानकारी मुख्य सचिव कार्यालय की तरफ़ से भेजी जाती है, क्योंकि Group D का कॉमन कैडर है। मुख्य सचिव कार्यालय ने विभागों से यह जानकारी एकत्रित कर ली है, पर यह फैसला हो चुका है, चूँकि पिछड़े वर्ग के लिए creamy layer सीमा आठ लाख रुपए हो चुकी है, वेतन और कृषि आय इस आठ लाख रुपए से बाहर हो गई है। Haryana सरकार की तरफ़ से कौशल रोज़गार निगम बनाया गया है, जो युवाओं को योग्यताओं के आधार पर नौकरी प्रदान करता है। एचकेआरएन अब प्रदेश के युवाओं को अपने स्तर पर विदेश में भी नौकरियाँ प्रदान करवाएगा। इसके लिए Haryana कौशल रोज़गार निगम की तरफ़ से विदेश मंत्रालय के अधीन कार्यरत प्रवासी संरक्षण से भर्ती एजेंट लाइसेंस प्राप्त करने की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। ये लाइसेंस मिलने के बाद निगम Haryana के युवाओं में से विदेश में नौकरी करने के इच्छुक युवाओं को नियुक्त करने में सक्षम होगा। मुख्य सचिव ने कहा कि एचकेआरएन का मुख्य उद्देश्य लोगों को विदेश में नौकरी के लिए निजी एजेंटों द्वारा लिए जाने वाली भारी भरकम कमीशन के बोझ से बचाना है।
मोदी सरकार ने वित्त वर्ष 2024-25 के बजट में नई पेंशन योजना यानी एनपीएस वात्सल्य का ऐलान किया है, जिसमें अब माता पिता और अभिभावक अपने नाबालिग बच्चों के नाम पर इस योजना में निवेश कर सकेंगे। इस योजना के मुताबिक बता दें कि नाबालिग बच्चों के वयस्क होने पर उनके खाते को सामान्य एनपीएस अकाउंट में परिवर्तित कर दिया जाएगा। युवाओं के वित्तीय भविष्य को सुरक्षित रखने में यह योजना कारगर साबित होगी। एनपीएस वात्सल्य योजना को लेकर केंद्र सरकार का कहना है कि नाबालिग बच्चों के लिए शुरू की गई इस योजना को जल्द से जल्द शुरू किया जाएगा। इसमें माता पिता और अभिभावक बच्चे के नाम पर एनपीएस खाते में निवेश करने के योग्य होंगे। 18 साल की आयु पूरी होने पर बच्चे का खाता एक सामान्य एनपीएस अकाउंट में बदल जाएगा, जिससे कि भविष्य में आपके बच्चों को एक मुश्त राशि और पेंशन का लाभ मिल पाएगा। Haryana में 2014 से पहले रिटायर कर्मियों को 20 साल की सेवा पर अधिकतम पेंशन का लाभ नहीं मिलेगा। वहीं साल 2006 से पहले रिटायर होने वाले 33 साल की सेवा पूरी करने पर ही इसके हकदार होंगे और 2006 से 2009 के बीच रिटायर होने वालों को यह लाभ लेने के लिए कम से कम 28 साल की सेवा पूरी करनी होगी। पंजाब एंड Haryana हाईकोर्ट की पूर्ण पीठ ने यह फैसला सुनाते हुए पेंशन से जुड़े हुए दो दशकों से चल रहे इस विवाद का निपटारा कर दिया है। साथ ही कहा है कि अदालतों को वित्तीय पहलुओं से संबंधित निर्णय में हस्तक्षेप करने से बचना चाहिए, क्योंकि यह कार्यपालिका के विशेष अधिकार क्षेत्र में आता है। कोर्ट के इस फैसले से Haryana के हज़ारों कर्मचारी व पेंशनर्स प्रभावित होने जा रही हैं। साल 2006 से पहले रिटायर होने वाले कर्मियों ने 28 साल की सेवा पर अधिकतम पेंशन की मांग की थी, जिसे हाईकोर्ट ने अब खारिज कर दिया है। वहीं 2006 से लेकर 17 अप्रैल 2009 के बीच रिटायर होने वाले कर्मियों ने तर्क दिया था कि उनको भी 28 साल की सेवा पर अधिकतम पेंशन का लाभ नहीं दिया गया है, क्योंकि वह नोटिफिकेशन जारी होने से पहले रिटायर हो गए थे। हाईकोर्ट ने इन्हें लाभपात्र माना है और सेवा नियम के तहत अट्ठाईस साल की पूरी सेवा होने पर अधिकतम पेंशन का लाभ जारी करने का आदेश दे दिया है। Haryana में एम्प्लॉइज स्टेट इंश्योरेंस यानी ईएसआई की सुविधाओं में बड़े स्तर पर इजाफा हो रहा है। बहादुरगढ़ में बन रहे ईएसआई हॉस्पिटल का निरीक्षण करने पहुँचे रीजनल डायरेक्टर मुरलीधर ने बताया कि झज्जर ज़िले में चार नई ईएसआई डिस्पेंसरी सहित पूरे Haryana में 21 नई ईएसआई डिस्पेंसरी बनाने का काम तेज़ी से आगे बढ़ रहा है। उन्होंने बताया कि इसी साल सितंबर तक बहादुरगढ़ में बन रहे सौ बेड के ईएसआई हॉस्पिटल का निर्माण कार्य पूरा कर लिया जाएगा। ईएसआई हॉस्पिटल का निरीक्षण करने पहुँचे मुरलीधर ने जहाँ Bahadurgarh chamber of commerce and industries के साथ फुटवेयर क्लस्टर के पदाधिकारियों से भी मुलाकात की और ईएसआई लाभार्थियों के आधार शेडिंग को लेकर भी उद्योगपतियों का पक्ष जाना। ईएसआई के रीजनल डायरेक्टर मुरलीधर ने बताया कि सभी ईएसआई लाभार्थियों को अपना आधार कार्ड अपडेट कराते रहना चाहिए। इन लोगों को किडनी, लीवर और बोन मैरो ट्रांसप्लांट के लिए पाँच लाख रुपए से लेकर पच्चीस लाख रुपए तक की आर्थिक मदद की जाती है। Haryana में शिक्षक बनने की तैयारी कर रहे युवाओं के लिए अच्छी खबर है। Haryana पब्लिक सर्विस कमीशन यानी HPSC की ओर से पीजीटी के तीन उनहत्तर पदों पर यह भर्ती की जाएगी। इसे लेकर 25 जुलाई से 14 अगस्त तक आवेदन कर सकते हैं। कमीशन की ओर से इसे लेकर नोटिस जारी कर दिया है। ये पद Haryana और मेवात कैडर दोनों के लिए है। भर्ती के लिए पहले स्क्रीनिंग टेस्ट होगा। इसमें कम से कम 25 परसेंट अंक लाने वाले ही सब्जेक्ट नॉलेज टेस्ट होगा, जिसमें कट ऑफ पैंतीस प्रतिशत निर्धारित की गई है। बता दें कि पांच विषयों के पेपर अंग्रेजी माध्यम से तो वहीं दस विषयों के पेपर अंग्रेजी व हिंदी दोनों माध्यम से होंगे। तो वहीं भाषा विषय के पेपर संबंधित भाषा में ही होंगे, यानी कि संस्कृत पीजीटी के लिए लिया जाने वाला पेपर संस्कृत भाषा में ही होगा। Haryana में बुधवार रात से सरकारी डॉक्टर हड़ताल पर चले गए हैं। स्वास्थ्य विभाग के अतिरिक्त मुख्य सचिव सुधीर राजपाल से लंबित मांगों पर सहमति बनने बावजूद कोई लिखित आदेश जारी नहीं होने के कारण सरकारी अस्पतालों के डॉक्टरों में नाराजगी बनी हुई है। उन्होंने फिर से हड़ताल पर जाने का ऐलान कर दिया है। Haryana civil medical service association यानी एचसीएमएस की राज्य स्तरीय बैठक के बाद राज्य प्रधान डॉक्टर राजेश ख्यालिया ने बताया कि उनकी मांगे पूरी नहीं की गई तो वे आधी रात से आपातकालीन सेवाओं के साथ तमाम सेवाएं बंद कर दी जाएंगी। उन्होंने कहा कि अठारह जुलाई को हुई बैठक में सरकार ने आश्वस्त किया था कि 25 जुलाई से पहले लिखित आदेश जारी कर दिए जाएंगे। वाहन भत्ता भी पाँच सौ रुपए प्रति माह से बढ़ाकर तीन हजार रुपए किया जाएगा। इसी कारण एसोसिएशन ने हड़ताल पर जाने का वापस फैसला लिया था, पर अब सरकार ने इस पर कोई फैसला नहीं लिया और मजबूरी में हड़ताल पर जाने का निर्णय लेना पड़ा। Haryana में पोस्ट ग्रेजुएशन कोर्स में दाखिले को लेकर ऑनलाइन आवेदन के लिए 25 जुलाई अंतिम तारीख है। अब तक प्रदेश के 208 कॉलेजों में इक्कीस विद्यार्थियों ने ऑनलाइन आवेदन किया है। इनमें से सोलह विद्यार्थियों के आवेदन पूरे हो चुके हैं, जबकि पाँच विद्यार्थियों के दस्तावेजों की जांच अभी बाकी है। 30 जुलाई को पहली मेरिट लिस्ट जारी की जाएगी। बता दें कि Haryana में 208 कॉलेजों में पोस्ट ग्रेजुएशन कोर्स करवाया जाता है। इनमें MSc, MCom, PGDCA, MA Hindi, MA अंग्रेजी, एमए इतिहास, ज्योग्राफी समेत चौसठ तरह के कोर्स उपलब्ध हैं। बारह जुलाई से ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया चली हुई है, जो कि 25 जुलाई यानी आज तक आवेदन किए जाएंगे। 30 जुलाई को पहली मेरिट लिस्ट लगेगी। जिन भी विद्यार्थियों का नाम पहले मेरिट लिस्ट में आएगा उन्हें 2 अगस्त तक अपनी दाखिला फीस जमा करवानी होगी, जिसके बाद 5 अगस्त को ओपन फिजिकल काउंसलिंग होगी या मौके पर ही दाखिले किए जाएंगे। 6 अगस्त को दोबारा से दाखिला पोर्टल खुलेगा और खाली बची हुई सीटों पर दाखिले चलेंगे। तो वहीं 7 अगस्त से लेकर 13 अगस्त तक सौ रुपये लेट फीस के साथ दाखिला लिया जाएगा। तो वहीं 14 अगस्त से 23 अगस्त तक प्रतिदिन सौ रुपये लेट फीस के साथ दाखिले होंगे। Power generation company national thermal corporation limited यानी एनटीपीसी ने mining overman, magazine incharge, mechanical supervisor, electrical supervisor, vocational training instructor सहित 144 पदों पर भर्ती निकाली है। उम्मीदवार official website job apply dot in पर जाकर अप्लाई कर सकते हैं। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करें तो माइनिंग सरदार के लिए दसवीं पास है, तो वहीं विभिन्न प्रकार की पोस्टों के लिए अलग अलग क्वालिफिकेशन योग्यता रखी गई है। आयु सीमा अठारह वर्ष से लेकर तीस साल रखी गई है। वहीं एक अन्य खबर पर नजर डालें तो इंडियन एयरफोर्स ने A F C A T two exam के लिए एडमिट कार्ड जारी कर दिए हैं। Candidates A F C A T dot C D S C dot in से अपने एडमिट कार्ड डाउनलोड कर पाएंगे। ये एग्जाम नौ से ग्यारह अगस्त दो हज़ार चौबीस के बीच आयोजित करवाया जाएगा।
बजट में सोना चांदी की कस्टम ड्यूटी यानी कि इंपोर्ट टैक्स घटने के बाद दो दिन में सोना चार हजार रुपए और चांदी छत्तीस सौ रुपए सस्ती हो चुकी है। सरकार ने बजट में सोना चांदी पर कस्टम ड्यूटी को पंद्रह परसेंट से घटाकर छह परसेंट कर दिया है। इससे भाव में एक गिरावट आई है। बजट के अगले ही दिन यानी कि चौबीस जुलाई को सोना चार सौ आठ रुपए गिरकर उनहत्तर हजार एक सौ चौरानवे रुपए पर आ गया, तो वहीं तेईस जुलाई को इसमें छत्तीस सौ रुपए की गिरावट देखने को मिली थी। वहीं चांदी बाईस रुपए गिरकर चौरासी हजार आठ सौ सत्तानवे रुपए प्रति किलोग्राम पर पहुंच गई है। बीते दिन चांदी में छत्तीस सौ रुपए की बड़ी गिरावट मिली थी। दिल्ली में दस ग्राम बाईस कैरेट सोने की कीमत पैंसठ हजार एक सौ रुपए, तो वहीं दस ग्राम के ही चौबीस कैरेट सोने की कीमत इकहत्तर हजार दस रुपए पहुंच गई है। बजट के अगले दिन भारतीय शेयर बाजार में गिरावट देखने को मिली। सेंसेक्स 280 अंक की गिरावट के साथ अस्सी हजार एक सौ अड़तालीस के स्तर पर क्लोज हुआ, तो वहीं निफ्टी में पैंसठ अंक की गिरावट रही और ये चौबीस हजार चार सौ तेरह के स्तर पर क्लोज हुआ। सेंसेक्स के तीस शेयरों में से बीस में गिरावट और दस में तेजी देखने को मिल रही है। निफ्टी के पचास शेयरों में से तीस में गिरावट और बीस में तेजी देखने को मिली, तो वहीं HDFC bank, Axis bank, SBI और हिंदुस्तान यूनिलीवर ने बाजार को नीचे खींचा, तो वहीं रिलायंस, एनटीपीसी, टाटा मोटर्स और टेक महिंद्रा ने बाजार को ऊपर खींचा। एशियाई बाजार में भी गिरावट रही। जापान के निक्केई में एक दशमलव एक एक परसेंट तो हांगकांग के हैंगसेंग में शून्य दशमलव नौ एक परसेंट की गिरावट देखने को मिली, तो वहीं चीन का शंघाई कंपोजिट भी शून्य दशमलव चार छह परसेंट गिरा। आज खबरों में बस इतना ही। देखते रहिए आपका अपना हरियाणा का सबसे बेहतरीन news channel CWB Hindi news. नमस्कार। इसी आशा के साथ आपका दिन शुभ रहे।